नमस्कार, आप देख रहे हैं next9politicalbyte और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश की राजनीति में जहां एक तरफ भाजपा वर्सेस जो है akhilesh yadav की लड़ाई देखने को मिल रही है, वहीं दूसरी तरफ ये भी देखने को मिल रहा है कि akhilesh yadav अपने पूरे दमखम के साथ नजर आ रहे हैं और अपने इसी दमखम के साथ जो है वो आगे बढ़ने की नीति अपनाना चाहते हैं। अगर मैं बा-, बात करूं यहाँ पर तो आप देख सकते हैं कि akhilesh yadav की टीम जो है इस वक्त काफी सक्रिय नजर आ रही है और यही वजह है कि नगर निगम के चुनाव से पहले योगी सरकार को एक बड़ा झटका लग सकता है। आपको बता दें कि cm yogi की तरफ से जो है अब उनके अपने जो है वही पराये होते हुए जा रहे हैं, क्योंकि उनको खरीदने का काम अब एक बार akhilesh yadav ने शुरू कर दिया है। जी हाँ, आपको बता दें कि akhilesh yadav की तरफ से अगर मैं बात करूं तो सूत्रों के मुताबिक यही खबरें निकल करके आ रही हैं कि akhilesh yadav का जो पूरा गुट है वो यहाँ पर भाजपा के एक बड़े गुट के ऊपर सेंधमारी करने की तैयारी कर रहा है और उस गुट को जो है अपनी तरफ करना चाहता है। और यही वजह है कि उन्होंने जो है यहाँ पर 100 विधायक लाने का ऑफर जो है मौर्य को भी दिया था। यहाँ पर केशव प्रसाद मौर्य हो या फिर स्वामी प्रसाद मौर्य हो, दोनों का दबदबा जो है मौर्य समाज के ऊपर काफी रहा है। लेकिन अगर आप देखेंगे तो दोनों ही नेता जो है अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं कि आगे बढ़ करके जो है वो इस पूरे मामले में अपनी एक अलग ही स्पष्टता दिखाए। उनकी तरफ से ये भी देखा जा रहा है कि वो अपनी तरफ से साफ करते हुए जा रहे हैं कि उनकी तरफ से ऐसी कोई तस्वीर नहीं है। बावजूद उसके हमने ये चीज देखी है कि यहाँ पर जो है यहाँ akhilesh yadav के सामने जो है एक बड़ी दिक्कत का सबब जो है वो अब खुद cm yogi बनने वाले हैं, क्योंकि देखिए उनको भी ये बात पता चल रही है कि उनके के-, खेमे में जो है एक बड़ी सेंधमारी की तैयारी akhilesh yadav कर रहे हैं और यही वजह है कि वो अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं कि उस सेंधमारी से पहले ही वो यहाँ पर एक्शन ले, चाहे किसी के भी खिलाफ वो एक्शन क्यों ना लेना पड़े। तो देखिए आज हम ये समझ सकते हैं कि cm yogi जो है उन तमाम नेताओं के ऊपर अपनी नजरें रखे हुए हैं और देखिए यही वजह है कि 22 जनवरी का दिन जो है उन्होंने फिक्स भी किया है कि वो एक हाई लेवल मीटिंग बुलाएंगे और उत्तर प्रदेश की राजनीति को बदलने की कोशिश करने वालों के खिलाफ एक मुहिम यहाँ पर छेड़ेंगे। लेकिन आप देख सकते हैं कि cm yogi के खिलाफ में इस वक्त akhilesh yadav ज्यादा अलर्ट नजर आ रहे हैं और यही वजह है कि akhilesh yadav जो है वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश भी कर रहे हैं कि यहाँ पर जो है वो किसी भी तरीके से cm yogi का टकराव कर सके। लेकिन आप देख सकते हैं कि cm yogi भी अपनी तरफ से कमर कस चुके हैं और वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इस हाई लेवल मीटिंग के दौरान जो है वो तमाम मुद्दों को समझ सके, देख सके कौन विधायक खिसकने वाला है, कौन विधायक उनके साथ रहने वाला है और जो जाने वाला है उसके ऊपर वो पहले कार्रवाई करे। तो देखना बेहद दिलचस्प होगा उत्तर प्रदेश की राजनीति में कि आखिरकार akhilesh yadav के खिलाफ जो है cm yogi कौन सा फैसला लेंगे और अपने नेताओं से क्या वो जो नेता उनको दगाबाजी करने वाला उनके साथ क्या उनसे इस्तीफा लेंगे या नहीं। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए next9political byte.